नहीं। हेलो friends, फिर से एक नई video में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों हमारा नाम आरिफ, आप देख रहे हैं vai_carpenter YouTube channel। तो दोस्तों आज का मैं video में आपको बताने वाला हूँ जो square feet का मेजरमेंट कैसे होता है, तो पूरा आपको विस्तार में बताने वाले हैं। फीट में अगर रहेगा तो किस तरह से, से गुना करके square feet निकालेंगे, और अगर इंच में रहेगा तो उसको भी मैं बताऊंगा किस तरीके से होता है। तो उसको आपको कन्वर्ट करना नहीं है, डायरेक्टली आप कर सकते हैं। किस तरीके से होगा पूरा आसान और सिंपल तरीका मैं बताऊंगा, तो video का एंड तक बने रहिएगा। video बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि दोस्तों ये जो तरीका है हर किसी को मालूम नहीं रहता है। दोस्तों video शुरू करते हैं। जैसे कि हमारा जो ये वॉल पैनलिंग है, तो ये वॉल पैनलिंग आपको दिखा रहे हैं। इसका जो दोस्तों यहाँ से यहाँ तक का मतलब जो चौड़ाई है साढ़े बिरासी इंच है, और जो हाइट है, हाइट में एक सौ साढ़े ग्यारह इंच होता है। तो दोस्तों मान लीजिए अभी हम लोग क्या करते हैं, जो आप देख सकते हैं दो फीट बाय दो फीट, दो गुना दो मतलब चार फीट होता है। अगर आपका अगर इंच में रहेगा तो ये हर किसी को मालूम नहीं रहता है। मान लीजिए आठ फीट एक प्लाई है लंबाई में और चौड़ाई में चार फीट है, उसको डायरेक्टली आप गुना कर देंगे तो बत्तीस फीट बनता है। उसको डायरेक्टली मेजरमेंट निकल जाता है इसमें square feet में। जब आपका इंच में रहेगा तो वो कैसे करेंगे, ये जो हाइट है आपका ग्यारह पॉइंट फाइव लिखना है, मतलब एक सौ साढ़े ग्यारह इंच लंबाई में है। उसके बाद आपको गुना करना है, इसका जो चौड़ाई है एटी टू हाफ है, तो हमको लिखना कैसे है, एटी टू पॉइंट फाइव लिखना है। उसके बाद आपको टोटल आपको गुना कर देना है, मतलब जो लंबाई और चौड़ाई जितना इंच रहेगा, आधा इंच भी रहेगा तो आधा इंच भी आपको नहीं छोड़ना है, तो पूरा आपको टोटल ले लेना है। लेके गुना कर देने के बाद जो आपका आंसर निकलेगा नौ हजार एक सौ अट्ठानबे होता है। नौ हजार एक सौ अट्ठानबे आंसर होगा। मतलब आपका जितना भी निकल सकता है, आपका जो जो साइज है उसके हिसाब से आप करेंगे। आपका जो जितना भी गुना करने के बाद जितना निकलेगा उसको आप क्या करना है, भाग देना है। भाग कौन सा अंक से करेंगे, एक सौ चौवालीस देके भाग देना है। उसका इस, ये जो हमारा निकला है गुना करने के बाद, इसको भाग करना है एक सौ चौवालीस से भाग करना है। उसके बाद एक सौ चौवालीस दे जब भाग कर देंगे तो आपका इसमें आंसर कितना आएगा, सिक्सटी थ्री आएगा। देखिए हमारा यहाँ पे सिक्सटी थ्री आया है, लेकिन आपका जो लंबाई और चौड़ाई को गुना करने के बाद जो एक सौ चौवालीस देके आप भाग करेंगे तो आपका जितना आएगा वो आपका square feet बनता है। उसके बाद आपका जो प्राइस रहेगा, जितना प्राइस को आप वो प्राइस देके गुना कर देंगे तो आपका टोटल आपका अमाउंट आपका निकल आएगा। तो इस तरीके से होता है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ video आपको अच्छा लगा होगा। video अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल में नहीं है तो सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों मेरा video आपको कैसा लगता है कमेंट में प्लीज़ बताइएगा, क्योंकि मैं अच्छे से अच्छे video देने का कोशिश करता हूँ।
तो दोस्तों हम मैं इस तरीके से वीडियो बनाता रहता हूँ और मैं एक कारपेंटर हूँ, कारीगर हूँ और भी आपको दूसरा वीडियो में कोई बहुत सारा नॉलेज देने वाला हूँ। तो दोस्तों मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और भाई को सपोर्ट करना, क्योंकि मैं आपका सपोर्ट होगा तो मैं और भी हमारा काम करने का उत्साह बढ़ेगा और आपको नया नया तरीका बताने का कोशिश करूँगा। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपको दिल से मेरा धन्यवाद।